इस वक्त देवेंद फड़ना ने इस महाराश्ट के पूर्व मुख्यमंत्री कुछ कह रहे हैं आपको सुन लेते हैं संबन जोड़ना चाहते हैं सबसे महत्वकी बात यह है कि यह संपूर्ण रिवर मार्च के जो लोग है इसमें जो प्रमुक हैं मिस्टर चौगुले इन्होंने भी कल्षपष्ट किया है कि हमारी टीम के साथ यह आये हुए थे इनका कोई संबन नहीं है लेकिन उस समय नवाब मलिक जी ने यह नहीं दिखा कि उसके फोटो तो मेरे साथ भी है लेकिन मेरे साथ के फोटो उन्होंने ट्वीट नहीं किये क्योंकि उनको पता था कि इसकी वैल्यू कम हो जाती है क्योंकि मेरे साथ तो किसी का भी फोटो किचा जा सकता है इसलिए मेरे पत्नी के साथ का फोटो जान बुचकर उन्होंने ट्वीट किया है। मैं यह पूछना चाहता हूं कि किसी तीसरे आदमी के साथ फोटो आने से अगर बीजेपी का ड्रग कनेक्शन बनता है तो राष्टरवादी कॉंग्रेस के मंत्री नवाब मलीक इनके साथ र प्रकारटी यही ड्रक्स की किन पिन होनी चीए लेकिन मैं ऐसी बाते करता नहीं हूं कि वह हिंदी में कहते हैं खिस यानी बिल्ली खंबा नोचे इस प्रकार की अवस्ता नवाब मलीक की हुई है लेकिन मैं इतना ही कहना चाहता हूं अब उन्होंने एक फुलजडी जलाई है तो बं तो फूटेगा और दिवाली के बाद फूटेगा और दिवाली के बाद नवाब मलीक इनके अंडर वर्ड के साथ क्या सम्मंद है इसके सुबूत मैं आपको भी दूँगा और राष्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी के जो अध्यक्ष है शी शरत पवार जी इनको भी मैं वो सुबूत दूँगा कि अधा जावेस में पुरावेद देईन तैवेस पुरावेद अस्तिल के सवकशी करावीज लागेल सवकशी शुए काय हो अधा निरज गुंडे या संदरबाद सोता उत्तर देतील पंड नवाब मलीक इननी निरज गुंडेंचा संदरबाद आत्ताचे मुख्य मंत्री सनमान निया उद्धव ठाकने जिन्छी चर्चा केरी पाईजे तैनना विचारलो पाईजे निरज गुंडे आमचे संबन्धित आहेत अच्छ शंबटक्य है याई डिनाइस करनेचा कारण नाई है पण जरा एकदा मुख्य मंत्रान ना विचारलो असत तर तैन्चा लक्षतालो असत मी जवडे वड़ा निरज गुंडेंचा घरी गेलो तैपक्षा जास्त वड़ा मुख्य मंत्री माच्चा कालाच तैन्चा घरी गेलेले आहेत कि मा मी जवडेवा मातो श्रीवर गेलो तैपक्षा जास्त वड़ा निरज गुंडे मातो श्रीवर गेलेले आहेत आणि कदाची बला असो वट्टे कि माजा अधी प्रस्ण चे तैन्चे संबंध ये मानन ये मुख्य मंत्रान ची आए पंड नवाब मलिकान जो पुरावा सिल्टर तेनी ड्यावा ना कार्चन है कार्चन नहीं वाजय पाने ची सवय तुम्हा लाए अमाला नहीं है अमाल गरजी पड़त नहीं दिखे उसका जवाब वो स्वयम देंगे लेकिन मैं नवाब मलिक जी को इत्ती सला दूंगा कि जो अभी मुख्य मंत्री है उद्धो क्तारजी ठाकरे कि इनको एक बर वो निरज गुंड़े के बारे में पूछ ले कितने बार निरज गुंड़े उनके आ ग earth यहाँ यहाँ पर आप कि जिस प्रकार से हवा में तीर चलाने का काम वो कर रहे हैं वह वापिस कहता हूं खिसी यानी बिल्ली खंबा नोचे और एक बात मैं अब मलिक को कह देना चाहता हूं मैं काच के घर में ने रहता हूं कि अधिकारी पर कर रहे थे लेकिन अब मर्यादा लांगी परिवार के सदस्यों की तस्वीरे पूस करें देखिए कुल मिलाकर हम लोग जब देखते हैं तो मेरी पत्नी जो है यह हमेशा सुशल फिल्ड में काम कर रहे हैं बेबाक बूलती है और जब मेरे उपर यह हमला नहीं कर सकते तो मेरी पत्नी पर हमला करने का काम कर रहे हैं लेकिन हम उसके लिए तैयार है और यह मर्यादा लांगेंगे तब भी हम मर्यादा नहीं लांगेंगे लेकिन जवाब तो निरज गुंडे यह उत्तर मुख्य मंत्र आंदा विचारा नौ वीतर संगितलाइब अधायत मुझे डिनाइज करते ने पर निरज गुंडे और का यह का आफेंस का यह निरज गुंडे वर एक ही केस नहीं कोनी तेचे विरुद्ध के लेली नाई नीरज गुंडे रोज एनसीपी चे घोटाले बाहर काड़ता आथ तुम्चा थिम्मत असेलतर डिफेमेशन चे केस करूं दाखवा तो देवेंद्र फट्नवेस नी उद्धो ठाक्रें ना मानवोली ची घरस पुड़त ले मानवोली करना रे लुक नवाब मलीकान चारके असता माला मानवोली ने कर वलकता माल चर्चा करतों जिस तरीके से बीजेपी बीजेपी को टार्गेट करने की कोशिश किसले तीर दिरों से लगातार चल रही है पहले बीजेपी पार्टी खनाम रिया गया फिर आप प्रत्ति अनाम रिया गया पर आरुप किये गएक लगातार इस तरीके से जो तार्गेट हो रहे हैं क्या पॉलिटिकल वेंडीका हो सकता है यह क्या टार्गेट है वहीं आप बेसिर पहरबाते शुबह शाम करोगे कोई टार्गेट थोड़ी होता है बात थो हम करेंगे अर पूरे सबूत के साथ करें कि आपने कहा कि अंडर्वर्ट से इनके संबन दे कि इतने उनके ओपर डिफेमेशन हो गए कि मुझे ऐसा लगता है कि इसका कोई बहुत फाइदा नहीं लेकिन जुरूर अब आपने कहा है तो मैं विचार करूंगा क्रिमिनल डिफेमेशन करने का कि मलिकान वर अंडर्वर्ट से इनके संबन दे कि आपने का मंत्रा चे आसी सुरुपत अस्तिल पाहिलन दा अधि या पूर्वी ही नवा मलिकान वर आरोप लागले तेना मंत्री पदाचा राजीना मा देवा लागला होता और तेमाचा जो रिपोर्ट है तो रिपोर्ट उसलों तुमीजर भगितला तर त्या रिपोर्ट मदे तेमाची जी नियाय दिश होते जन्निती चवकशी केली होती तेनी एंचा खोटे पणा पूर्ण उगण केला त्यामस करना त्या ठीकली राजीना मा देवा लगला होता है तो त्यांसा हितियास है पड़ाता यह बाहर आलो नहीं ती मियांड ना रहा है जिस तरीके से आपके पुराने तमाम सारे डॉक्यूमेंट्स पर तमाम सारे निडेयों पर पहले इंवारी कंड़क की गई फिर तरीके से तो क्या सरकार के सारी लोग कि यारे करने के शिUST कर रहे हैं मैं तो तैयार हूं कि मैंने वापिस में बोल देता हूं मैं काच के घर में रहता इसलिए मैं तैयार हूं और मैं इट का जौब पत्थर सी देना जानता है मेरे लिए पिक्चर नहीं भई है विरेक्षा पुर्णावीश नाज्ट के लिला आरोप डिवेंदरा फटणवीशिक्स स्था यह ना हुख लागी ला ना हुख अज भाजय पार्टिकनी काल्यापिती लाउं अंदोरों शुद्धा करते काई बूचे सरकार आहे यह सरकार ला शेथकरेंचा संदर्बाद काही घ्यण देना नाई शेतकरी जगले कि महां मेले या संदरबाद असववेदन शील अशा प्रकार चा सरकार है मी मागे इसांगितलो तुमी कधी तरी येंचे प्रवक्ते संजे रावत अस्तील नवाब मलीक अस्तील कि माजून कांग्रेस चे प्रवक्ते अस्तील यहेंना स्यीट्करेंच-गरद बलता नहीं बगिति लगा। है बॉलीवर्वुड चन्दरबाद बोलती यह अजुनट्रक्ष चन्दरबाद बलती एक लुए कधी मंची लसी तो करद देन थे Jack Cardrawd archite महाई थी देम आंगा थी यहां बेरिती हिंगा धे टन्स फिल्णा केशर ननी माईधी दिया भी याड़ित तर्णा घ्यूने आवगा यह क्योंड़ते है कि यह सो बत अनिल देश्मों कांची का रही पाई लुक्तो आट प्लसु ने शेयर कराउं सब्सक्राइब दिवाली के बाद का आप इंतिजार कीजिए उसके बाद मैं आपको कुछ सबोत दूँगा उसके बाद जवाब नवाब मलिक को देना होगा तसलिक तस्वीर नवाब मलिक ने ट्वीट की है जिसमें दिवेनर फणनवीस की पत्नी अमरिता फणनवीस के साथ जैदी प्राना जिसे ड्रग पेडलर बताया जा रहा है उसको लेकर तस्वीर नवाब मलिक ने जारी की और ये कहा कि देखिए ड्रग पेडलर के साथ किसके संबन है नवाब मलिक आरोप था कि दिवेंदर फड़नवीस के संग्रक्षन में ये ड्रक्स का धंदा चल रहा है आप तस्पीरे देख लीजे और दिवेंदर फड़नवीस ने इसका जवाब देकर कहा कि मेरी पत्नी सोशल फिल्ड में काम करती है कई सारे लोग आते हैं मेरे साथ भी तक्वीरे खिचाते हैं पत्नी के साथ भी तक्वीरे खिचाते हैं उसको किसी को पता नहीं होता कि कौन क्या है लेकिन जो ड्रक्स के आरोफ हम पर लगा रहे हैं नवाब मलिक दिवाली के बाद मैं कुछ सबूत आपके सामने रखूँगा और उसके बाद जवाब आप नवाब मलिक से ऊचिए